हाय गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे आप लोग? और एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ जो शायद मुझे लगता है कि जैसे कि मैंने टाइटल दिया है कि ये थायराइड की बीमारी क्या सच में कोई बीमारी है, ये स्कैम है? आपको टाइटल देख के लग रहा होगा कि यार ये तो एक फालतू का एक सनसनी फैलाने वाला टॉपिक डॉक्टर साहब उठा लाए हैं और एक पढ़ा लिखा डॉक्टर अगर ऐसी बात कह रहा है तो ये क्या बात हुई। आ, मैं जो बात करने जा रहा हूँ, मैं स्पेशली हाइपोथायरॉयडिज्म के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जिसमें कि हार्मोन कम हो जाते हैं, टीएसएच का लेवल बढ़ जाता है। जनरली क्या होता है, पहले बता दूँ कि दो तरह की बीमारी होती है थायराइड की। एक होती है हाइपोथायरॉयडिज्म जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, जिसमें कि हार्मोन कम बना रही है, आपकी बॉडी हार्मोन कम बना रही है। तो T three, T four, T S H, तीन हार्मोन होते हैं जहाँ से हम देखते हैं इनको। तो टी थ्री, टी फोर या तो नॉर्मल रहते हैं या फिर वो लो हो जाते हैं, और टी एस एच उल्टा हो जाता है। अगर तो कम हार्मोन बने तो टी एस एच बढ़ जाएगा, ठीक है, और इसका उल्टा भी है, अगर हार्मोन ज़्यादा बने तो टी एस एच कम हो जाएगा, रिवर्स हो जाता है। तो मेन हम टी एस एच से ही देखते हैं, ठीक है। लेकिन एक बता दिया हाइपोथायरॉयडिज्म, जहाँ पे टी एस एच लो हो जाता है, मतलब कि हार्मोन ज़्यादा बन रहे हैं, और इसका उल्टा है हाइपरथायरॉयडिज्म, जहाँ पे हार्मोन ज़्यादा बन रहे हैं और टी एस एच कम हो जाता है। तो मैं आज बात करूंगा हाइपोथायरॉयडिज्म की, जहाँ पे जब आप टेस्ट कराते हो तो आपका टी एस एच लेवल बढ़ा हुआ आता है, मतलब बॉडी में हार्मोन उल्टा होते हैं, मतलब कम बन रहे हैं। लेकिन टॉपिक यही है कि मैं इसको स्कैम क्यों बोल रहा हूँ। स्कैम इसलिए बोल रहा हूँ कि ज़्यादातर पेशेंट, मैं सच बोलूँ तो जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है पिछले इतने सालों का, मुझे लगता है कि फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट पेशेंट ऐसे होंगे जो बिना बात के दवाई खा रहे होते हैं, बिना बात के, जिनको बीमारी नहीं है। आ, कैसे बोल रहा हूँ मैं ये? और आज का सिनेरियो तो बिल्कुल ही डिफरेंट हो चुका है। आज मैं जो एक बात बताने जा रहा हूँ आपको, शायद आप सुन के बहुत हैरानी होगी। आजकल ज़माना क्या है, जब आप किसी पेशेंट को टेस्ट लिख के दो, आप कहते हो ना कि दो तीन ये टेस्ट करा लो, ये भी करा लो, वो भी करा लो, तो, तो पेशेंट सोचता है यार ये दो चार टेस्ट कराने में भी उतने ही पैसे लगने, मैं कंप्लीट हेल्थ चेकअप करा लेता हूँ। ज़माना ठीक है, है ना, सोच ठीक है कि सारे टेस्ट करा लेते हैं, इतने पैसों में तो सारे ही हो जाएंगे पंद्रह सौ रुपये में, जितने में डॉक्टर साहब दो चार टेस्ट बता रहे हैं। अब वो कंप्लीट हेल्थ चेकअप करा के आता है, ठीक है। और ये कंप्लीट हेल्थ चेकअप जो होते हैं ये ऑनलाइन भी होते हैं, ऑफलाइन भी होते हैं। लेकिन मेरा जो एक्सपीरियंस है कि जब ये रिपोर्ट आती है ना, हर एक रिपोर्ट में टी एस एच लेवल ज़्यादातर रिपोर्ट्स में कुछ ना कुछ बॉर्डर लाइन हाई होता है।
पाँच छः सात आठ नौ, इतना मैंने देखा है ज़्यादातर रिपोर्टों में ऐसा आ जाता है। अब कुछ डॉक्टर, वो डॉक्टर जिनको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, ज़्यादा नॉलेज नहीं है, वो क्या करते हैं, उस रिपोर्ट को देख के थायराइड की मेडिसिन शुरू कर देते हैं, जबकि उस पेशेंट को शायद थायराइड है ही नहीं। रीज़न, ये जो कंप्लीट हेल्थ चेकअप हो रहे हैं इनमें थायराइड की रिपोर्ट क्यों गड़बड़ आती है ये तो मुझे नहीं पता। शायद उनके करने का तरीका ऐसा होगा कि एक सैंपल लगा दिया और वो सारे में इस तरह का कोई रीजेंट है जिसने सारे टेस्ट एक साथ करके दे दिए और उसमें क्या रिपोर्ट आती है भगवान जाने। लेकिन उसी टीएसएच को अगर आप दूसरी लैब से टेस्ट कराएँ सिर्फ थायराइड का, तो आप देखना नॉर्मल आएगा। मैं हमेशा बोलता हूँ कि वैसे भी कभी भी अगर थायराइड टेस्ट पहली बार आप कराने जा रहे हैं और वो गड़बड़ आता है तो सबसे पहला काम होता है उसका कंफर्मेशन करना दूसरे दिन, दूसरी लैब से, अच्छी लैब से। तो आप देखेंगे ये जो बढ़े हुए रिपोर्ट आ रही थी ये सब नॉर्मल निकल आएगी ज़्यादातर केसेस में, 90% केसेस में नॉर्मल आएंगी ये रिपोर्ट जिनकी पहली बार थायराइड गड़बड़ दे दी लैब ने। एक तो ये हो गया कि गलत रिपोर्ट आ रही है तो गलत ट्रीटमेंट शुरू हो जाएगा, एक तो स्कैम यहीं पे शुरू हो गया। ज़िंदगी भर के लिए उसको मरीज बना देते हैं और मरीज सोचता है कि एक बार दवाई खानी है तो ज़िंदगी भर खानी पड़ेगी। सर ज़िंदगी भर तो तब खाएगा ना जब उसको होगा, आपने बना दिया उसको। चलिए एक बार तो आपने टेस्ट रिपीट करा लिया, लेकिन मैं आज बात करने जा रहा हूँ एक ऐसी बीमारी की जिसको बोलते हैं सब क्लिनिकल हाइपोथायरॉयडिज्म, जिसमें कि टीएसएच आपका T three T four normal आ रहे हैं, टीएसएच आपका वही पाँच छः सात आठ नौ के आसपास आ रहा है। बॉडी थायराइड बना रही है लेकिन रिपोर्ट में शो कर रहा है कि थायराइड गड़बड़ है, जबकि ऐसा है नहीं। ऐसे पेशेंट में भी लोग ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं जबकि पेशेंट को कोई सिम्टम नहीं है। पेशेंट से अगर पूछो तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिवाय कुछ लोग कहेंगे मेरा वजन बढ़ गया, मेरा वजन बढ़ गया। आज मैं ये भी बताऊंगा कि वजन बढ़ने से थायराइड बढ़ता है या थायराइड बढ़ने से वजन होता है, ठीक है। ये भी एक अपने आप में स्कैम है। हाँ, आम आदमी का स्कैम भी है, आम आदमी ने जो स्कैम बना रखा है ना वो भी एक है। आ, मैं कहाँ था? मैं तो यहीं पे था, <laughs> मैं भूल भी गया मैं कहाँ था। सब क्लिनिकल सब क्लिनिकल हाइपोथायरॉयडिज्म अगर किसी को हम लोग डायग्नोस करते हैं कि ये आ, मतलब ऐसा थायराइड है जहाँ पे दवाई दो या ना दो कोई खास फर्क पड़ने वाला नहीं है, तो हम क्यों दवा दें बिना बात के। तो उस केस में मैं हमेशा बोलता हूँ एक टेस्ट होता है टीपीओ एंटीबॉडी, वो अगर पॉजिटिव आ जाए टीपीओ एंटीबॉडी तो हम दवा शुरू कर सकते हैं, क्योंकि उसका मतलब होता है कि इम्यून रिलेटेड हाशिमोटो थायराइडाइटिस है, जो इम्यून रिलेटेड फिनोमेना है, और यहाँ पे दवाई दे देनी चाहिए क्योंकि इसका आगे चल के प्रॉब्लम इस पेशेंट को हो सकती है। तो एक तो ये हो गया कि टीपीओ एंटीबॉडी करा के देख लिया, नेगेटिव है तो हमने दवा नहीं देनी, भले ही वो टीएसएच पाँच आ रहा है, छः आ रहा है, सात आ रहा है, कुछ भी आ रहा है। तो एक तो सब क्लिनिकल हाइपोथायरॉयडिज्म हो गया जहाँ पे दवा नहीं दी जाती। यहाँ पे भी ज़्यादातर डॉक्टर जिनको नहीं एक्सपीरियंस है बहुत ज़्यादा, वो दवा शुरू कर देते हैं, क्योंकि कई जगह पे ये कहा गया जी अगर हाइपोथायरॉयडिज्म है तो उसमें हार्ट अटैक की संभावनाएं बढ़ जाती है, हार्ट प्रॉब्लम होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, है ना। तो बहुत सारी अपने आप ही कुछ ऐसी चीज़ें आ जाता है लिटरेचर। अब क्या करें ये, इसीलिए तो बोल रहा हूँ ये स्कैम कि डरा दो इंसान को कि भाई तो ये थायराइड हो गया। आज मैं जो एक और चीज़ बताने जा रहा हूँ, थायराइड एक, आपको लगता होगा कि थायराइड इम्यून रिलेटेड डिसऑर्डर है, मुझे ऐसा लगता है कि थायराइड एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। आप जितने पेशेंट को शुगर होता है ना, उनमें से वन थर्ड को थायराइड भी हो जाता है। क्यों ऐसा क्या भाई? क्योंकि कहीं ना कहीं ये सब बीमारियां, चाहे वो इम्यून रिलेटेड डिसऑर्डर हो या कुछ भी हो, चाहे वो जितनी भी बीमारियां हो रहा है, मुझे लगता है उसमें हमारे लाइफस्टाइल का बहुत बड़ा हाथ है। तो मैं इसको लाइफस्टाइल डिसऑर्डर मानता हूँ। मेरे पास लेडीज़ आती हैं, डॉक्टर साहब मेरा वजन बढ़ गया, मेरा वजन बढ़ गया, कहीं मेरा थायराइड टेस्ट करा दो। मैंने कहा मैडम एक बात बताओ, क्यों आपको क्या लग रहा है कि थायराइड बढ़, मेरा थायराइड टेस्ट करा दो, थायराइड ही नहीं होगा? नहीं डॉक्टर साहब वजन इतना बढ़ गया। मैंने कहा आप कुछ करते ही नहीं हो, आप सारा सारा साल ना कोई जिम जाते हो ना वॉक करते हो, खा पे घर के, मैं घर के सारे काम करती हूँ, बताओ। घर के सारे काम करने का मतलब जी उन्होंने सब कुछ कर लिया। चलिए अब वजन ज़्यादा बढ़ने से भी थायराइड हो सकता है। पहली चीज़, आपकी थायराइड जो टीएसएच बढ़ा हुआ, वजन ज़्यादा बढ़ने से उल्टा भी है कि वजन ज़्यादा बढ़ने से भी थायराइड होता है और थायराइड से भी वजन बढ़ता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो एक साइकिल है एक दूसरे की, दोनों एक दूसरे को बढ़ाते हैं। एक चीज़ यहाँ पे थायराइड गड़बड़ आ सकता है। अब किसी पेशेंट को इन्फेक्शन अगर हो गया, उसका टेम्परेरी थायराइड राइज कर सकता है टीएसएच। कोई पेशेंट बहुत स्ट्रेस में है, डिप्रेशन में है, साइकेट्रिक इलनेस है, वहाँ पे बढ़ सकता है। आप कुछ ऐसी दवाइयाँ ले रहे हो उसमें भी ऐसा हो सकता है। स्पेशली एक मेडिसिन होती है एरिथमिया की, एमियोडेरोन, वहाँ पे भी ऐसा हो सकता है। और भी कुछ हैं, कीमोथेरेपी, एंटी डिप्रेसेंट, फलाना ढिमका, बड़ी सारी मेडिसिन, वहाँ पे ऐसा हो सकता है। अब आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज कर ली, फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा कर ली, उसके बाद अगले दिन टेस्ट कराओ तो रिपोर्ट गलत आ जाती है, तो भी गड़बड़ आ सकता है। तो बड़े सारे ऐसे कारण होते हैं जहाँ पे टेम्परेरी राइज थायराइड का हो सकता है। उसको बेटर होगा कि हम एक डेढ़ महीने बाद रिपीट करा के देखें किसी दूसरी लैब से, और पहली बार अगर आपका थायराइड गड़बड़ आता है तो ये आंख बंद करके मान ना लें कि इसको थायराइड है, अनटिल अनलेस किसी का टीएसएच, देखो दस से अगर ऊपर टीएसएच आता है किसी का, तब हमारा शक बढ़ता है। दस से नीचे होता है तो हमें, हम यही मान के चलते हैं भाई इसमें फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं इसको थायराइड नहीं है। मैं आपको बताऊं, अगर दस से कम टीएसएच आता है तो आप यकीन मानिए सिर्फ दो परसेंट को हर साल थायराइड होता है आगे चल के। अगर दस से बीस के बीच में है तो करीब थर्टी परसेंट को थायराइड होता है, तो यहाँ तक है। और बीस से ऊपर है तो चांसेस सेवेंटी परसेंट होते हैं थायराइड होने के। तो आप यकीन मानिए कि मैं पहले मुझे लगता था कि यार दस से ऊपर है तो थायराइड है ही है, लेकिन वो भी मैंने देखा कई केसेस में वो भी नॉर्मल हो गए आगे चल के। तो चलिए, तो मेरे हिसाब से आ, एक ये भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। इसको ये जो इस तरह की रिपोर्टें आ रही हैं फालतू की गलत सलत, और उसके भरो उसके बल पे किसी को थायराइड का पेशेंट बना देना और ज़िंदगी भर उसको दवाई खिलाते रहना, ये कहीं से भी अच्छी बात नहीं है। इवन प्रेगनेंसी में भी थायराइड थोड़ा बहुत गड़बड़ हो सकता है, है ना, ऊपर नीचे हो सकता है। तो बड़े सारे रीज़न ऐसे हैं जो कि लोगों को नहीं पता होते कि इनकी वजह से भी थायराइड की रिपोर्ट गलत आ सकती है। और फिर मैंने बोला कि 50 परसेंट से ज़्यादा लोग थायराइड की दवाइयाँ बिना बात के खाते रहते हैं। एक चीज़ और बताऊँ, मुझे कहाँ से डाउट होता है, एक पेशेंट 80 किलो का है और वो 25 माइक्रोग्राम की थायराइड की दवाई खा रहा है, उसका थायराइड कंट्रोल है, तो मैं वहीं से समझ जाता हूँ 80 किलो वाले बंदे की डोज जो बन रही है पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से वो 100 से ऊपर की बन रही है, 100 माइक्रोग्राम से, और वो 25-50 माइक्रोग्राम खा के नॉर्मल हो रहा है, इसका मतलब उसको थायराइड है ही नहीं। अगर आप दिमाग लगाएं कि 80 किलो के बंदे का तो डोज ही एक सौ, सौ से ऊपर चली जाएगी, 120 के आसपास, तो उसका थायराइड कैसे कंट्रोल हो गया 25 माइक्रोग्राम खाने से, मतलब उसको है ही नहीं। तो इसीलिए अगर टी एस एच चार पाँच छः का आ भी जाता है ना तो इतना घबराओ मत। और डॉक्टरों को भी बोलूँगा कि भाई थोड़ा रिसर्च कर लो, तो ये कोई ज़रूरी नहीं कि हर पेशेंट को थायराइड की दवाई दे दो दे दो। और थायराइड दवाई के साइड इफेक्ट भी होते हैं, ये भी मैं आपको बता दूँ, ठीक है। एरिथमिया हो सकते हैं, हार्ट के ऊपर असर पड़ सकता है, और अगर ओवरडोज हो जाए तो बोन्स के ऊपर भी असर पड़ता है, बोन्स भी वीक होती हैं, ठीक है। कई लोगों को एंग्जाइटी भी हो जाती है थायराइड हार्मोन अगर बढ़ जाए तो। तो फालतू में थायराइड की दवाइयाँ हर एक को मत खिलाइएगा। जिंदगी एक सफ़र है सुहाना, यहाँ कल क्या हो और किसने जाना, इस गाने का थायराइड से कोई लेना देना नहीं है। किसने जाना भाई जिंदगी का, बिना बात के थायराइड की दवाइयाँ खिला खिला के खिला खिला के मरीज का ऐसी तैसी कर रखी है लोगों ने। बिना बात के थायराइड के पेशेंट बने हुए हैं, मुझे थायराइड है। लेडीज़ को भी तो बहाना चाहिए ना, करना कराना कुछ है नहीं, मुझे थायराइड हो गया डॉक्टर साहब इसी वजह से मेरा वजन बढ़ गया। अबे तेरा वजन बढ़ने से थायराइड हुआ है, थायराइड से वजन नहीं बढ़ा है, उल्टा हुआ है। तुम्हारे लाइफस्टाइल इतने खराब थे, बाहर का खाना पीना और घर में सोते रहना, और दो दो नौकरानियाँ रखी हुई हैं और पाँच पाँच किट्टी पार्टियाँ हैं, बीमारियाँ तो लगनी है। अभी कहाँ लेके बैठ गया यार, छोड़ नवनीत कालरा, ये दुनिया ही ऐसी है, चलने दे जो चल रहा है यार, खाने दे दवाइयाँ सबको, शॉर्टकट। Thank you, शुक्रिया, बाय बाय।